हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? एक polity का नया टॉपिक लेकर के आए हैं, वहाँ से सवाल पूछे जाते हैं और बड़ा ही कॉम्प्लिकेटेड इशू हुआ है। तो इस कॉन्टेक्स्ट में हम आज बात करेंगे, उस चीज़ को समझने की कोशिश करेंगे। बात समझ रहे हो? तो बस टॉपिक बहुत पुराना है, बट अभी जो कॉन्टेक्स्ट है ये बड़ी कॉम्प्लिकेटेड है और इसको समझना बड़ा ज़रूरी होता है, क्योंकि जो कॉम्प्लिकेशन होता है इसी के आधार पे UPSC और इसी की ऑन द लाइन या फिर बिटवीन लाइन ऐसे सवाल फॉर्मेट कर लेती है। तो सबसे पहले मैं टॉपिक का नाम बताता हूँ, office of governor को लेकर के। हम हमेशा ये जानते हैं कि जब हम बात करते हैं कि अपॉइंटमेंट ऑफ chief minister, राज्य के कॉन्टेक्स्ट में बात कर रहे हैं हम, मुख्यमंत्री की नियुक्ति गवर्नर करते हैं या अपॉइंटमेंट करते हैं, ठीक है, जो मेजर पार्टी होती है के बाद मुख्यमंत्री के या Chief Minister के कहने पे गवर्नर, जो constitutional head of the state होता है, संवैधानिक हेड जो होता है राज्य का, गवर्नर होता है, तो इसके कहने पे, आप समझ रहे हो, Chief Minister के कहने पे गवर्नर जो है किसी व्यक्ति को जिसका नाम मुख्यमंत्री ने सजेस्ट किया है, उस व्यक्ति को आज ये मिनिस्टर के रूप में गवर्नर उनको अपॉइंट करता है। बताता हूँ थोड़ा सा सिनेरियो पहले मैं बता दूँ, फिर उसके बाद मैं आपको डिटेल बताऊँ। मैंने क्या कहा, आज का जो टॉपिक है, टॉपिक जो है आपका गवर्नर का है। गवर्नर जिसको राज्यपाल हिंदी में बोलते हैं, राज्यपाल, ठीक है, राज्यपाल के नाम से जानते थे। दरअसल इसको कहते हैं head of state, head of state as a constitutional, constitutional. हमने कहा कि जो गवर्नर होते हैं, मैं कलर चेंज करता हूँ, ये जो गवर्नर होते हैं ये अपॉइंट करते हैं, अपॉइंट किसका करते हैं, ये Chief Minister का, ठीक है, ये Chief Minister की नियुक्ति करते हैं, जिसको आप हिंदी में भी मुख्यमंत्री के नाम से जानते हैं, मुख्यमंत्री के रूप में जानते हैं। इतनी चीज़ें पता चल गई। लेकिन जो मिनिस्टर होते हैं, मिनिस्टर जिसको मंत्री बोलते हैं ना, मंत्रियों की नियुक्ति जो किया जाता है Chief minister कहेगा कि इस व्यक्ति को एज ए मिनिस्टर के रूप में करिए, तो गवर्नर जो है इनको अपॉइंट करता है, ठीक है। ये कहेगा इनसे, ठीक है, ये कहेगा इनसे कि भाई गवर्नर साहब से, भाई इस व्यक्ति को एज ए मिनिस्टर के रूप में कर दीजिए, तभी वो करते हैं। दूसरी चीज़ यह भी है कि जो गवर्नर होते हैं वो कॉन्स्टिट्यूशनल हेड होते हैं, कुछ डिस्क्रिशनरी पावर छोड़ करके जो भी चीज़ें होती हैं वो अगर करते हैं कोई भी चीज़ डिस्क्रिशनरी पावर को छोड़ के, बड़ी ही एम्बिगुअस टाइप का ये स्टेटमेंट होता है डिस्क्रिशनरी पावर, तो उसको जब वो करते हैं तो उसको छोड़ के अगर कोई और काम करते हैं कि Chief Minister ने नहीं कहा तो वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल, गैर संवैधानिक बोल दिया जाता है, ठीक है। फिर से मैं यहाँ पे एक डायग्राम बनाता हूँ। गवर्नर, गवर्नर होता है, ये अपॉइंट करते हैं, अपॉइंट करते हैं Chief Minister को, और ये जो है कि मिनिस्टर को भी अपॉइंट करते हैं, ठीक है, लेकिन इनके कहने पे, ठीक है, ये चीज़ हो गई। अब हम यहाँ पे बात करने वाले हैं कॉन्टेक्स्ट को लेके, जो हम किस कॉन्टेक्स्ट में बात करने वाले हैं। कॉन्टेक्स्ट क्या, देखिए जो अपोजिशन रूल स्टेट है, अपोजिशन रूल स्टेट, जैसे मैं सबसे पहले वेस्ट बंगाल, फिर दूसरा आपका तमिलनाडु, तीसरा आपका केरला, और भी स्टेट है जैसे पंजाब है, और भी दो एक स्टेट्स होंगे। ये अपोजिशन रूल स्टेट का मतलब ये हो गया, जैसे सेंटर में इस समय कौन रूल कर रही है, भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, बीजेपी की, बीजेपी की और भी स्टेट में है, जैसे महाराष्ट्र, भले एलआई हो चाहे जो हो, राजस्थान, एमपी, हरियाणा, कई जगह है, लेकिन यहाँ पे बीजेपी का रूल नहीं है इस स्टेट। हम इस समय देखते हैं हमेशा न्यूज में चलता है, ठीक है, ये हमेशा न्यूज में होते हैं। स्पेशली इस समय आपका तमिलनाडु के जो है वहाँ पे इस बात को लेकर के बड़ी लड़ाई हो रही है कि Chief Minister और राज्यपाल, office of chief minister CMO और office of governor के बीच में इसमें बन, बात बन नहीं रही है। तो जब बात नहीं बने तो कॉन्टेक्स्ट क्या है, जैसे अभी बात ये चल रही है कि कई बिल थी, ठीक है, बिल तमिलनाडु सरकार ने पास किया असेंबली ने, फिर उसके बाद जब ये बिल गवर्नर के पास जाती है, गवर्नर के पास जाती है, गवर्नर के पास जाती है तो ये अपनी अनुमति नहीं देते हैं और इससे बड़ा कॉन्फ्लिक्ट मिलता है और कई बिल इन्होंने रिजर्व कर दिया, ठीक है, रिजर्व कर दिया किसके लिए, प्रेसिडेंट के लिए, ठीक है। कई बिल को इन्होंने प्रेसिडेंट के लिए रिजर्व कर दिया। तो जब ये रिजर्व कर दिए तो इससे क्या हुआ, तो एक निकल करके बात आ रही है कि जो गवर्नर हैं ये इस तरह से अपने आप के पावर को यूज कर, यूज कर रहे हैं कि अपोजिशन रूल जो स्टेट से काम नहीं कर पा रहे हैं। देखिए अब समय के साथ जो पॉलिटिकल पार्टी होती हैं ये अपने हथकंडे बदलते रहती हैं। अगर मैं बात करूं 2015, 16, 17 तक की, ठीक है, तो जो सेंट्रल गवर्नमेंट है लार्जली यूज करती थी आर्टिकल तीन सौ, three fifty six, three fifty six article को यूज करती थी। और 356 जो आर्टिकल है इसमें कहा जाता है प्रेसिडेंट्स रूल, प्रेसिडेंट रूल लग जाती थी या भी कॉन्स्टिट्यूशनल इमरजेंसी ये आर्टिकल 365 के अंतर्गत राज्य स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली काम नहीं कर रही है। इज दैट क्लियर? इतनी चीज़ें होती थी। लेकिन अब सरकार due course of the time अठारह सत्रह अठारह के बाद अब इसको चेंज कर दिया, ठीक है। चेंज करने का मतलब कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं, ये तरीका अब अपनाना छोड़ दिया अपोजिशन रूल स्टेट्स में। इससे क्या ज़्यादा छीछा लेदर हो रहा था। तो अब क्या किया, अब इसकी जगह अब जो गवर्नर है, हालाँकि उस समय भी गवर्नर के कहने पे ही प्रेसिडेंट रूल लगा, लेकिन अब इसको भी ओवरटेक करके गवर्नर सीधे सीधे जो है कि अटैक करता है, अटैक कर रहा है कहाँ पे, अपोजिशन रूल स्टेट्स में। अब देखिए ये तो बात चल रही, चलो सिस्टम ऐसे काम कर रहा है, लेकिन मैं यहाँ पे एक चीज़ आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। ये फोटो देखेंगे, स्टालिन ये हैं, एक सेकेंड, यहाँ पे मैं अलग कलर कर, ये स्टालिन chief minister हैं तमिलनाडु के, आर रवि करके हैं ये गवर्नर हैं, और ये हमारे सॉरी प्रधानमंत्री हैं। इसे देखिए हाथ में।
और अभी जो ये है, ये एक I S officer, C B I, sorry I B में के भी हेड रहे, फिर इनको गवर्नर बना दिया गया। अब लार्जली पॉलिटिकल पार्टी जो मतलब रूलिंग में है, आप देखेंगे तो जो सर्विंग ऑफिसर होते हैं ए ग्रेड के, उनको एम एल ए, एम पी की जो कि सीट प्रोवाइड करवा रहे हैं। जैसे कलकत्ता हाई कोर्ट की एक जज थे, उनको जो है कि आज ये बीजेपी में जो कि आज एमपी के रूप में उनको टिकट मिला है। फिर अभी हाल ही में जो एयरफोर्स के जो चीफ थे उनको मिला है। फिर उसके बाद जो पुडुचेरी के एक फीमेल थे, उनका गवर्नर थी वहाँ की, फिर उनको जो कि एमपी का सीट मिला है, मतलब टिकट लड़ने के लिए वो जीतेंगे हारेंगे वो अलग चीज़ है। लेकिन लार्जली ये देखा जा रहा है कि जो बड़े ओहदे की पोस्ट थी, अब वो लोग जो पॉलिटिक्स में आ रहा है, नाम क्या दे रहे हैं, कह रहे हैं कि भैया हमें दूसरा चांस मिल रहा है नेशन बिल्डिंग के लिए, हमने सर्विस में थे, काम किए और उसके बाद पॉलिटिक्स में आके काम करेंगे। तो कहीं ना कहीं एक इंटेलेक्चुअल सर्कल में ये बात चल रही है कि अगर इस तरह की टेंडेंसी या फिर ट्रेंड चलेगा तो जो भी ऑफिसर्स लोग हैं वो कहीं ना कहीं जो रूलिंग पार्टी होगी उसके फेवर में रह कर के काम करेंगे। एक बार रंजन गोगोई करके थे चीफ जस्टिस, शायद मैं नाम भले भूल रहा हूँ, ये जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होते हैं कई मेजर जजमेंट सुनाते हैं, उनमें से एक राम मंदिर का जजमेंट होता है। उनको आज ये एमपी के रूप में आप समझ सकते हो कि राज्यसभा में नॉमिनेट किया गया बाय प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को। प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया भी हमें पता है council of ministry headed by the prime minister of India के एड एंड एडवाइस पे ही काम करता है, ठीक है। तो वैसे यहाँ पे तो अभी क्या हुआ है कि इन इनका एक जो है कि मंत्री थे उनको डिस्क्वालीफाई कर दिया गया था, ठीक है, डिस्क्वालीफाई कर दिया गया था मद्रास हाई कोर्ट के द्वारा, ठीक है। फिर इन डिस्क्वालीफाई और उनको जो है कि उनके ऑर्डर को फिर चैलेंज किया गया सुप्रीम कोर्ट में। फिर सुप्रीम कोर्ट ने इनके ऑर्डर को स्टे कर दिया, कहा भैया नहीं, आपने जो मद्रास हाई कोर्ट ने ऑर्डर दिया था उसको हम रोकते हैं। तो अब यहाँ पे कुछ बातें आ रही हैं एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी में। एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी में मीन्स ये है कि सपोज करिए कोई एमपी एमएलए है, जैसे राहुल गांधी थे सूरत जो कि डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने उनको डिस्क्वालीफाई कर दिया मतलब अंडर रिप्रेजेंटेटिव पीपल एक्ट 1951 के अंतर्गत। बहुत न्यूज में मतलब मीडिया ट्रायल हुआ कि राहुल गांधी को डिस्क्वालीफाई कर दिया गया, डिस्क्वालीफाई। अब ये 2024, 2029, 29 का इलेक्शन नहीं लड़ पाएंगे, ये है वो है फलावा ढिकाना, दुनिया भर की बातें हुई। तो इवेंचुअली गुजरात का जो हाई कोर्ट था उसने भी स्टे नहीं लिया सूरत हाई कोर्ट के। फिर उन्होंने जब सुप्रीम कोर्ट में अपील किया तो सुप्रीम कोर्ट ने उनके जो कि डिस्क्वालिफिकेशन को जो है कि डिसकंटिन्यू कर दिया, मतलब कहा कि नहीं ये डिस्क्वालीफाई नहीं, स्टे लगा दिया। मतलब वैसा ही सिनेरियो यहाँ पे जब होता है, उन व्यक्ति का नाम है डॉक्टर के पोनमुंडी, ठीक है, डॉक्टर के पोनमुंडी करके हम यहाँ पे लिख देते हैं, नहीं दिख रहा होगा, डॉक्टर के पोनमुंडी, ठीक है, ये एक आपका मिनिस्टर होते हैं, ठीक है, एक मिनिस्टर होते हैं, और इनकी वाइफ को भी जो है कि मतलब कुछ इलीगल काम की वजह से डिस्क्वालीफाई कर दिया गया था Madras high court. Madras high court आपका कह सकते हो कि जो जैसे मान लीजिए कि तमिलनाडु की हाई कोर्ट है, ठीक है, तमिलनाडु का हाई कोर्ट है, चेन्नई का पुराना नाम मद्रास था, ठीक है, शायद वो हैदराबाद था शायद, नहीं नहीं मद्रास, ठीक है ठीक है, मद्रास था। जैसे इलाहाबाद में क्या है, इलाहाबाद अब इलाहाबाद हाई कोर्ट है, लेकिन जो डिस्ट्रिक्ट है क्या बन गया, प्रयागराज बन गया, दैट्स लाइक दैट एक्टिविटी वहाँ पे। तो जो तमिलनाडु की जो हाई कोर्ट है मद्रास हाई कोर्ट है, उत्तर प्रदेश की हाई कोर्ट आपकी जानते ही हैं कि क्या है, का इलाहाबाद है। तो इस कॉन्टेक्स्ट में हम बात कर रहे हैं, तो इनको जो कि डिस्क्वालीफाई कर दिया, फिर हाई कोर्ट ने कर दिया, फिर सुप्रीम कोर्ट में गए तो इनको जो है कि फिर स्टे ले लिया गया। तो अब सवाल ये बनता है कि तो अब क्या है इसमें, तो अब देखिए चक्कर क्या फंस गया कि जब ये स्टे ले लिया गया, जो तमिलनाडु के Chief Minister थे इन्होंने गवर्नर से गवर्नर से ये कहा, भैया अब ऐसा है ना, मुंडी के मुन, अब पोनमुंडी को जो है कि आज ये मिनिस्टर के रूप में आप ओथ दिलाइए, ठीक है, कहें कि आप ओथ दिलाइए, तो ये जो है कि मना कर देते हैं, कहते हैं कि नहीं हम इनको ओथ नहीं दिलाएं क्योंकि ये डिस्क्वालीफाई कर दिए गए हैं मद्रास हाई कोर्ट। तो दूसरी तरफ जो Chief Minister होते हैं वो कहते हैं कहाँ स्टे ले लिया गया है उनको डिस्क्वालीफाई, कह रहे हैं कि देखिए डिस्क्वालीफाइड को रिवोक नहीं किया गया, लेकिन उनकी डिसीजन को मद्रास हाई कोर्ट के डिसीजन को स्टे किया गया है, कि मतलब ये है कि हो भी सकते हैं डिस्क्वालीफाई, नहीं भी हो सकते हैं। तो अभी ये कॉन्ट्राडिक्शनरी है, लेकिन सवाल यहाँ पे ये है कि जब council of minister headed by headed by chief minister for add an advice एडवाइस करता है जब गवर्नर को, तो ये तो बाउंड है ना, मतलब ये मैंडेटरी है कि आप इनकी बातों को मानिए। अगर आप नहीं मानते हो फिर उस केस में क्या होगा, यही मामला फंसा हुआ है। बात समझ रहे हो? तो ये चीज़ तो हो गई, लेकिन यहाँ कई पहलू निकल करके आ रहे हैं। यहाँ पे जो हम डिस्कस कर रहे हैं कई पॉइंट्स निकल करके आ रहे हैं, पॉइंट्स जो है कई निकल रहे हैं। पहली बात तो जो council of ministry headed by chief minister और एड एंड एडवाइस करती है गवर्नर को, गवर्नर को तो यहाँ पे आपका Chief Minister या council of minister versus office of governor, governor यहाँ पे है, गवर्नर के बीच में कॉन्फ्लिक्ट आ जाता है। दूसरी तरफ आपका आ जाता है relation, relation between centre and states के बीच में। क्यों? क्योंकि जो गवर्नर होता है उसका डुअल रो-, रोल होता है, एक head of constitutional head of the state होता है, दूसरी तरफ ये सेंट्रल गवर्नमेंट का रिप्रेजेंटेटिव होता है। ऐसा कहा जाता है कि यह एक यूनिटरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट का एक फीचर्स है। अब आपके दिमाग में आएगा यूनिटरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट क्या होता है, उसमें यह होता है केंद्र और राज्य के बीच में कोई शक्ति का विभाजन नहीं होता है, सभी पावर जो है शक्तियाँ केंद्र के पास एकत्रित होती हैं। तो ये जो आईएएस होते हैं, जो गवर्नर होते हैं, ये एक तरह के यूनिटरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को क्रिएट करते हैं। तो जब ये अपॉइंट किया गया है प्रेसिडेंट के द्वारा, अ, council of minister at the central level के एड एंड एडवाइस पे, तो ये उन्हीं के रहमो करम पे होता है, उन्हीं के दिशा निर्देश पे काम करता है। तो इस वजह से जो गवर्नर होता है डुअल रूम था, एक रिप्रेजेंटेटिव ऑफ सेंटर और दूसरा head of the state as a constitutional. तो ये पहलू हम समझ लिए। अब हमें अगर देखिए पढ़ना है <coughs> तो हमें नॉर्मल सा थोड़ा सा ब्लूप्रिंट ले रहे हैं। जो office of governor है कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन किया गया है, ठीक है, एक सेकेंड थोड़ा सा टाइम दीजिए, ठीक है। जो कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन किया गया है इसको पार्ट 6 आर्टिकल 153 से लेकर के 167 तक पार्ट जो कि यहाँ पे 6 है, 6 के अंतर्गत जो कि किया गया है। अब इसके बाद अगर और हम चल कर के बात करते हैं कि और चीज़ें क्या है, ये देखिए क्या होता है, governor executive chief executive head of the state होता है, इसी के नाम पे सारी चीज़ें जो कि की जाती हैं। बट अब ये क्या होता है कि ये लाइक जैसे मान लीजिए प्रेसिडेंट जो सेंटर पे होता है वैसे ये भी होता है, और ही nominate nominal executive of the head, ठीक है, और ये नॉमिनल एग्जीक्यूटिव होता है। फिर उसके बाद हम आते हैं जो governor usually governor for the each state. पहले देखिए क्या होता था, जब कॉन्स्टिट्यूशन बना हुआ था, देश आज़ाद हुआ, तो उसमें ये बात कही गई कि एक राज्य में एक गवर्नर होगा, ठीक है, एक राज्य में एक राज्यपाल होगा। लेकिन सेवंथ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, सेवंथ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा 1956 में, 1956 के तहत ये कह दिया गया कि ऐसी कोई बात नहीं है, एक ही व्यक्ति एक से ज़्यादा राज्यों का गवर्नर हो सकता है, ठीक है। जैसे उत्तर प्रदेश में है आप आनंदीबेन पटेल है, वो बिहार की भी हो सकती हैं, ठीक है। तो अब इसके बाद आगे चलते हैं, हम बात करते हैं कि जो हमारे लिए इम्पोर्टेंट है। एक सेकंड थोड़ा सा रुक जाइए, देख लेते हैं, ठीक है। अपॉइंटमेंट कैसे किया जाता है, अपॉइंटमेंट ऑफ द गवर्नर का कैसे होता है, तो ये देखिए इनका इलेक्शन नहीं होता है, ना ही डायरेक्टली होता और ना ही इनडायरेक्टली इलेक्शन होता, नहीं होता है। तब कहेंगे क्या होता है, तो ये दरअसल ये अपॉइंट किए जाते हैं बाय प्रेसिडेंट। प्रेसिडेंट जिनको चाहे उनको जो है कि कर सकते हो, और ये nominee of the central government का होता है, ठीक है, नॉमिनी होता है। बट लेडेड द सुप्रीम कोर्ट कहता है governor of the state is not employment under the central government. कहता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट का कोई नौकर नहीं है या एम्प्लॉय नहीं है। तो ये कुछ बेसिक चीज़ें थी जिसको हमने यहाँ पे डिस्कस किया। फिर उसके बाद अगर हम और भी बात करें गवर्नर बाय प्रेसिडेंट, एक सेकेंड थोड़ा सा, और भी चीज़ें हैं उनको हम अलग से डिस्कस किए थे, बस यहाँ पे मैंने कॉन्टेक्स्ट बताने की कोशिश किया क्या सिनेरियो है। दूसरी ये भी चीज़ है, क्या इनके अपॉइंटमेंट, ट्रांसफ़र, इनके वर्किंग में जुडिशरी इंटरफेरेंस कर सकती है? बिल्कुल कर सकती है, तभी तो मद्रास हाई कोर्ट और सुप्रीम हाई सुप्रीम कोर्ट ने किया था। तो ये हमारा शॉर्ट में लेक्चर था जिसमें मैं आपको अपडेट कराना चाह रहा था। मैंने अलग से कई लेक्चर जो है कि गवर्नर के टॉपिक पे बनाया, बट यहाँ पे बस इतना ही बताना चाह रहा था। तो thank you for the discussion and have a nice day.